ऑक्सीजन हॉस्पिटल में लगाए तो डॉक्टर को भगवान मानते हैं, लेकिन अपन पेड़ पौधे लगाता है वो कितने ऑक्सीजन देता है उसका अपन गिनती नहीं कर सकता है।
हम्म बिल्कुल। दोस्तों नमस्कार, फेस टू फेस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप अक्सर सुनते आए हैं कि तंदुरुस्ती हजार नियामतों के बराबर होती है, यानी अगर सेहत आपकी ठीक है तो आप दुनिया के सारे सुख भोग सकते हैं, अगर सेहत सही नहीं है तो सारे दुनिया के सुख बेकार हैं। तो जाहिर सी बात है कि सेहत का सही रहना, स्वस्थ रहना बेहद जरूरी है। आप कैसे सेहतमंद रह सकते हैं, कैसे खुशहाल रह सकते हैं, कैसे स्वस्थ रह सकते हैं, इसी की जानकारी देने के लिए आज हमने आमंत्रित किया है आयुर्वेद और वनस्पति विज्ञान के अभ्यासक वैद्य आबा विठ्ठल Ranaware साहब को। Ranaware साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आपसे हम यही जानना चाहेंगे कि पहले सरकारी नौकरी में थे और उसके बाद आप सीधे आयुर्वेद में आ गए, वनस्पति चिकित्सा में आप आ गए, ये कैसे हुआ आपका?
धन्यवाद। मैं देखो शुरू में बॉम्बे सेंट्रल में मेरा काका लेके आए थे। बॉम्बे सेंट्रल में बनिया की दुकान में काम पे लगाया था।
हम्म
उस टाइम एक सौ बीस रुपया पगार था।
अच्छा।
चार साल बनिया की दुकान में काम करने के बाद मेरा एक मौसी का लड़का गोदरेज कंपनी में लॉरी पे क्लीनरी करने के लिए गया, लेके गया। वहाँ क्लीनरी करने के बाद बयासी में लाइसेंस निकाला, तिरासी में बेस्ट में भर्ती हो गया।
हम्म
बेस्ट में भर्ती होने के बाद दो साल वेटिंग में रखा था। उस टाइम सीमेंस कंपनी में कॉन्टैक्ट का बस में चलाया, कोई बैठ के नहीं रहा।
हम्म
और पचासी में दो साल वेटिंग के बाद पचासी में बी एस टी में ज्वाइन हुआ।
हम्म हम्म
उसके बाद में दो हज़ार उन्नीस में रिटायर हो गया। चौंतीस साल के सेवा सर्विस में विदाउट एक्सीडेंट उत्तम कार्य। बानवे तिरानवे में जो दंगल चल रही थी उसमें निर्भीड़ता के निर्भीड़ता काम करने के वजह से एक अच्छा सा एक प्रशस्ति पत्र बेस्ट ने दिया है।
हम्म हम्म
और ये समाज का प्रति कोई लेन देन रहता है, अपना देना रहता है, ये भावना से हमारे पिताजी भी काम करते थे, हम भी काम करते हैं।
बिल्कुल, हाँ।
और हमारा घर का लोगों का पूरा फैमिली, पूना का भाई है, गांव का भाई है, हमारी मम्मी पापा है, आ, उसमें है पैरलेस है, संधिवात है, घुटने दर्द है, आ, मोच आ गया है, तो ये हमारा पिताजी से चल रहा है तो हम सीख लिया है।
हम्म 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 ठीक।
हम कोई कोई कोर्स नहीं किया, कोई डॉक्टर नहीं हम, लेकिन जो बहुत सारी दवाई करके थके हुए लोग यहाँ आके ठीक होते।
हम्म हम्म
उसमें स्पेशलिटी है, घुटने का दर्द है, जो रिप्लेसमेंट करने के लिए बोला है, समझो अलग अलग बड़े बड़े हॉस्पिटल में, और वहाँ इलाज नहीं होते तो माउथ टू माउथ पब्लिसिटी, हम कोई किधर बोर्ड नहीं लगाया, कोई क्लिनिक नहीं, लेकिन घर पे लोग आते हैं।
हम्म हम्म
ये घुटने का दर्द है, उनको हम मसाज करते हैं, तेल देते हैं और योगा बोलते हैं करने के लिए, उससे पेशेंट ठीक होता है। जैसा संधिवात है, पैरालिसिस है, स्पॉन्डिलाइसिस है, मनके में गैप रहता है, उसको हम थेरेपी देते हैं और मसाज करते हैं। हजारों लोग हमारे यहाँ ठीक हो गए।
हम्म हम्म
उनका एक लिखा पड़े अभिप्राय दिया है, क्योंकि बहुत सारे दवाई करके थके हुए लोग जो ठीक होते हैं तो उसका खुशी।
बिल्कुल, हाँ, यस,
आज जो चार आदमी उठा के लेके आता है तो दूसरे दिन वो खुद ही बस से या ट्रेन से आता है, हंसी खुशी आता है।
बिल्कुल, हाँ,
और एक हम लोग को ऐसा इतना आत्मविश्वास हो गया है कि ये आदमी हमसे एक हफ्ते में अच्छा सा चलता चलना फिरना होना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
उनका भगवान का नाम लेते हैं, हमारा भगवान का नाम लेके ये ट्रीटमेंट चालू करता है, हंसी खुशी। उनको पहले विश्वास दिलाते हैं आपको कुछ भी नहीं हुआ, आप एकदम बिंदास रहे, तो ये उसमें पहला पचास टक्का पेशेंट ठीक होता है।
हाँ, अच्छा, जो जो मानसिक इलाज है, मानसिक इलाज है, हाँ, यस, हाँ, समाधान होता है।
मानसिक इलाज है, आपको कुछ नहीं हुआ बोले ना तो पहला वो समाधान होता है, और ऐसे ये ये लोग ठीक होते हैं।
वनस्पति विज्ञान जो है, इस तरह से अगर देखें तो आज एलोपैथी की दुनिया में जबकि बड़े बड़े हॉस्पिटल उस उस तरह का इलाज कर रहे हैं, जैसे कि आप जो तमाम बीमारियां बता रहे हैं, वनस्पति चिकित्सा खासकर आयुर्वेद जो पेड़ पौधों के जरिए, पत्तियों के जरिए जो चिकित्सा होती है, वो आज के दौर में कितना इंपॉर्टेंट है?
आज के दौर पे ये पेड़ पौधे इतनी दवाई भारी है कि उसका गिनती नहीं कर सकता है, उसका कीमत नहीं कर सकता है।
हम्म हम्म हाँ,
आज मेरी मिसेज देखो, हम लोग दो हज़ार गणेश नायक के गांव से हम लोग उधर दो हज़ार में गए, दो हज़ार में जुई नहीं जुई नगर में जुई नगर में गए तो दो हज़ार एक में मेरा मिसेज को इतना शुगर था कि साढ़े पाँच सौ सवा पाँच सौ की रेंज में था।
हम्म नेरुल में, जुई नगर में, यस, हम्म हम्म
तो डॉक्टर ने उसको इंसुलिन तीस एम एल का इंसुलिन दो बार रखा था, गोली रखा था। तो लेकिन उसका साइड इफेक्ट ऐसा हो गया कि उसको यूरिन इन्फेक्शन होने लगा, चक्कर आने लगी, सूजन आ गया सब शरीर में, बदन में।
अच्छा, हाँ,
क्यों सूजन क्यों आता है कि किडनी फेल होने लगा।
अच्छा, ओके,
तो हम उनको ये जड़ी बूटी खाने के लिए बोला।
हम्म
शुरू में उनको भी विश्वास नहीं था, मेरा मिसेस है लेकिन उसको उनको घर वाले को भी विश्वास नहीं था।
अच्छा, हाँ, यस, हम्म हम्म
वो क्या बोले, दवा हॉस्पिटल में पैसा जाता है करके कुछ तो खाने के लिए बोलता है।
हाँ,
बोला आपको असर नहीं होगा तो छोड़ दीजिए।
यस, हाँ,
एक चार पांच दिन में, हफ्ते में अच्छा सा असर होने लगा, यूरिन इन्फेक्शन, चक्कर आना कम हो गया, तो उनको अच्छा लगा।
हम्म
वो आस्ते आस्ते स्टेप बाय स्टेप इंसुलिन और ये गोली भी बंद हो गया। आज उन्नीस साल हो गया, कोई इंसुलिन नहीं, गोली नहीं। डॉक्टर ने बोले थे जिंदगी भर आपको ये इंसुलिन लेना पड़ेगा, इंसुलिन कम हो गया तो भी गोली लेना पड़ेगा।
लेना पड़ेगा, यस, हाँ हाँ,
लेकिन आज कोई भगवान की दुआ से या हमारा पिताजी का माँ दुआ से, माँ बाप की दुआ से, ये जो सीखा हुआ उनसे, वो बहुत बड़ी then है। पिताजी की, मम्मी की जो हमारी then है, और हाथ का गुण बोलते हैं, हाथ गुण बोलते हैं ना मराठी में, ऐसा हाथ गुण का वजह से जो जगह पे बिस्तर पे सोया हुआ आप लोग आज ठीक है, चलते फिरते रहते हैं।
हम्म हाँ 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 यस हाँ। Ranaware sir, अगर देखें तो भारत का जो पुराना इतिहास है उसमें आयुर्वेद और वनस्पति चिकित्साएं और ऋषियों के जमाने से चलती आ रही हैं। तब लोग इतने स्वस्थ रहते थे, सौ सौ साल, हजार हजार साल जीते थे। लेकिन बीच में हमने एलोपैथी को अपना लिया, अपने आयुर्वेद और वनस्पति चिकित्सा को छोड़ दिया। आप आप मानते हैं कि क्या ये सही बात है कि आज नए दौर में भी इसको गंभीरता से अपनाने की जरूरत है?
ये हजारों साल से ऋषि मुनि, आयुर्वेदाचार्य, उनका स्टडी चलता था कि कौन सी बीमारी कौन सी जड़ी बूटी से ठीक हो सकती है।
हाँ। हम्म हम्म ठीक हो सकती है, हाँ।
ऐसा वो बहुत ज्ञानी लोग थे।
हम्म
वो ज्ञानी लोग ने आज तक हजारों बीमारियां हैं, सैकड़ों बीमारियां हैं, वो ठीक कर दिया है वना औषधि की तरफ से।
हम्म हम्म
ये दुर्मिल दुर्मिल वना औषधि जो कहीं मिलती नहीं, वो दुर्मिल वना औषधि, उनका एक हमेशा ज्ञान बांटने का जो संकल्प रहता था वो बहुत फायदे का।
यस हाँ हाँ।
आज क्या है, ये एलोपैथी का आ गया, उसका स्लो पॉइजन।
हम्म
ये जैसा तुम आपको नींद नहीं आते तो गोली खा लो, घुटने दर्द आता है तो पैरासीटामोल लो या कोई पेन किलर लो, इससे साइड इफेक्ट होता है।
हम्म हम्म हम्म
साइड इफेक्ट होता है, किडनी खराब होता है या यूरिन इन्फेक्शन होता है, शरीर में हीट होता है।
हम्म अच्छा।
ये आयुर्वेद क्या करता है, आपका कोई भी बीमारी है जड़ से खत्म करता है, लेकिन उसको थोड़ा लॉन्ग लाइफ कोर्स करना पड़ता है, वक्त लगता है, लेकिन आपको जल्द से जल्द फर्क भी पड़ेगा, अच्छा सा ठीक ठीक से फर्क पड़ेगा, लेकिन उसको लॉन्ग लाइफ लेना पड़ता है क्योंकि आपकी बीमारी जड़ से खत्म होना चाहिए।
हम्म तो वक्त लगता है, वक्त लगता है। हम्म खत्म होती है।
ये सिस्टम यह आयुर्वेदा का रहता है। और आयुर्वेद आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा।
हम्म
नुकसान बोले तो उसका साइड इफेक्ट नहीं कुछ होगा।
हम्म
अभी कोई समझो बीमारी है डायबिटीज की, तो डायबिटीज के लिए जो जड़ी बूटी रहता है, जैसे कि गुड़मार है, सफेद वाला सदाबहार है, करी पत्ते है, घर में या अपने घर में भी रहता है, करी पत्ता खाएगा तो भी कंट्रोल में आता है, पेरू के पत्ते खाएगा तो भी कंट्रोल में आता है, या तुम्हारा सीताफल के पत्ते खाएगा तो भी कंट्रोल में आता है।
रहता है, हाँ। अच्छा।
लेकिन ये लोग सब भूल गए।
हम्म हम्म
आज जो जो भी उठता है वो एलोपैथी खाता है या कोई हॉस्पिटल पकड़ता है। तो ये आजू बाजू में ये सब जड़ी बूटी का खजाना होना चाहिए।
मैं बहुत बढ़िया आपने बात कही। मैं वो एक्चुअली सवाल भी पूछने वाला था आपसे मैं कि आजकल नौजवान को सुना, तीस साल के नौजवानों को भी मधुमेह और डायबिटीज की तकलीफ दिख रही है, बच्चों में भी दिखने लगी है, बुजुर्गों में तो अक्सर देखी जा रही है।
हम्म हम्म बराबर।
यहाँ पर अधिकांश लोग जो डेटा बताता है कि करीबन बीस करोड़ के आसपास लोग डायरेक्टली मधुमेह से प्रभावित हैं, उनका जीवन प्रभावित हो रहा है।
सही।
क्या कारण होता है मधुमेह कैसे इतना तेजी से फैल रहा है, क्या वजह है इसके पीछे?
आज देखो, ये बहुत अच्छा सवाल है आपका। जो मधुमेह छोटे बच्चे से चालू हो रहा है, उसका कारण है मेन ये जो जर्सी गाय का दूध है, उसमें फैट बैठने के लिए कोई कोई लोग उसमें केमिकल डालते हैं, यूरिया सुपला, उससे फैट यूरिया भी डालते हैं लोग।
हाँ हाँ। हम्म। अच्छा। हम्म हम्म
तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। जो मिलावट रहते हैं, दूध आज प्योर नहीं है, वो नहीं होना चाहिए।
हम्म हम्म
आज पाँच छः साल का लड़का भी हो तो उसको शुगर होता है, उसका कारण है ये प्योर दूध नहीं मिलता है।
हम्म। नहीं मिलता, यस, अच्छा।
पहला जो गावटी दूध मिलता था, बकरी का दूध है, गाय का दूध है, भैंस का दूध है, आज ये सब इंग्लिश गाय निकले, जर्सी गाय बोले तो इंग्लिश गाय हो गया।
हम्म हम्म। गाय का दूध है। हम्म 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 हम्म।
उसको जो केमिकल इंजेक्शन दिया जाता है, गोली दिया जाता है, उसका साइड इफेक्ट बच्चे लोगों के दूध के ऊपर होता है।
अच्छा। हम्म
तो ये कहीं तो गावरान गाय या बकरी, उसका दूध ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए।
हम्म हम्म। होना चाहिए। हम्म
कोई भी झाड़ पत्ती का, घास का, घर में भाजी लाता है उसका ये कंपोस्ट खत बना के खेती में डालना चाहिए।
हम्म हम्म
गोबर, आज खेती में सब ट्रैक्टर निक ट्रैक्टर निकले, औजार निकले, तो गाय भैंस कोई पालता नहीं, बकरी पालता नहीं।
हम्म। सब केमिकल केमिकल, हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल। हम्म। पालता नहीं है। हम्म हम्म
तो मेन सेंद्रीय खत, कंपोस्ट खत होना चाहिए, तब से खेती है।
हम्म। हाँ। यस।
आज अपन कोई भी फ्रूट खाने को जाओ, उसमें केमिकल मारा जाता है, दवाई, पूरा दवाई से ये बनता है।
हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल। हम्म।
केला पकाने को जाओ, वहाँ भी केमिकल है।
वहाँ भी केमिकल का इस्तेमाल है।
आम पकाने को जाओ, वहाँ केमिकल है।
हाँ हाँ। वहाँ भी केमिकल का इस्तेमाल, हाँ।
इससे आपका ये जो इम्यूनिटी सिस्टम पूरा बिगड़ जाता है, खाना हजम नहीं होता है, वो अलग अलग तरीका बीमारी होता है।
हम्म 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 हम्म
तो नेचुरल खाना चाहिए और नेचुरल कोई भाजी होना चाहिए।
हम्म हम्म।
आज शहर में किधर टेरेस में किधर थोड़ा बहुत जगह मिले तो वहाँ कंपोस्ट खाद डाल के गार्डनिंग का मट्टी और उसमें ये लगा के मट्टी या तुम्हारा बैंगन, मिर्ची, करी पत्ता, धनिया सब ये उगाया जाता है, इजी होता है।
ये सब उगाई जा सकती है। हाँ, यस।
लेकिन उसका आपको शौक होना चाहिए, खान पान बराबर नहीं और टाइम टू टाइम खान पान नहीं है।
हाँ। हम्म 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 हम्म
उसमें ये मोबाइल का भी अभी फैट है, मोबाइल का जो फैट है बहुत डेंजर है।
हम्म हम्म। मधुमेह के लिए क्या आप सलाह देना चाहेंगे, कैसे इससे बचा जाए?
आप पूरी नींद ले लो, खान पान घर का खा लो, ज्वार की रोटी खाओ, चपाती खाओ, अच्छा अच्छा तरकारी खाओ, हाँ सब्जी गांव से आता है वो खा लीजिए।
हम्म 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 हम्म
पानी दो घंटे के बाद, खाना खाने के बाद दो घंटे के बाद पानी पीना चाहिए।
हम्म हम्म
क्योंकि वो जो खाना जैसा चाय पीता है वैसा अपन खाना खाना चाहिए।
हम्म हम्म बिल्कुल, हाँ। हम्म
खाने के बाद दो घंटे के बाद क्यों क्यों पानी पीना है, उसका डाइजेशन सिस्टम चालू रहता है खाना खाने के बाद।
चालू रहता है, यस। हम्म हम्म
तो उसमें पानी डालोगे तो आपका जो लार ग्रंथि है वो लार ग्रंथि खाना खाने के टाइम जो मिक्स होता है वो पतली हो जाती है और खाना हजम नहीं होता है।
हम्म हम्म अच्छा, हजम नहीं होता, यस।
तो पेट में गैस पकड़ता है, पेट साफ नहीं होता है, तो उससे पेट भी साफ नहीं होगा तो शुगर बढ़ जाती है, इंसुलिन की कमी होती है।
हम्म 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 अच्छा, ओके, हाँ हाँ। हम्म
इंसुलिन ये अपने लाल ग्रंथि में इंसुलिन मिलती है, जितनी लाल ग्रंथि, इसके लिए हम सलाह देते हैं सूखा मत खाओ, गुटखा मत खाओ।
अच्छा, हाँ, जिससे लार खत्म होती है, हाँ
हाँ, सूखा खाएगा तो दिन भर वो थूकता है, तो थूकता है तो जितनी लार खत्म हो जाती है, ये मेन दवा है।
हाँ बिल्कुल, लार खत्म होती है। अच्छा।
इसके लिए हम सलाह देते हैं सुबह उठने के बाद बासी मुंह, जो मुंह के अंदर गंदगी है उससे उसके साथ पानी पी लो, दो गिलास गर्म पानी पी लो, वो भी चाय जैसे पीता है, शरबत पीता है वैसा गट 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 ऊपर से पानी पियो तो पहले घुटने दर्द होगा, पेट में दर्द होगा।
हम्म गर्म पानी। हम्म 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 वैसा, अच्छा। हम्म
और जैसा खाना अपन बत्तीस बार चबा के खाता है वैसा पानी भी घुट घुट क्यों पीना है, उसके साथ में लाल ग्रंथि मिक्स होना चाहिए, तब आपको पानी भी हजम होगा।
हम्म मिक्स होना चाहिए, अच्छा अच्छा अच्छा,
पानी ऊपर से तुम बोतल से पानी ऊपर से पियोगे तो आपका घुटने भी दर्द होगा, पेट भी दर्द होगा और खा वो पानी हजम नहीं होगा।
हाँ, हजम नहीं होगा।
पानी के साथ भी लाल ग्रंथि पेट में जाना चाहिए।
हम्म हम्म सबसे ज्यादा नौजवानों में तकलीफ हो रही है। पहले के जो अ, लोग थे वो सीढ़ियां चढ़ जाते थे, पेड़ों पे चढ़ जाते थे, दो दो चार चार माइल तक, अ, किलोमीटर तक पैदल चल पड़ते थे।
हम्म
लेकिन आज देखें तो लोगों के घुटने में दर्द है, हड्डियों का दर्द है, तमाम तरह की तकलीफें हैं। क्या कारण है इसका और इसका निवारण क्या है?
आज नौ नौजवान में हड्डी की तकलीफ है, घुटने दर्द होता है, बैठा काम चलता है, उनको खेलना फिरना टाइम नहीं मिलता है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म
पहले देखो गुल्ली डंडा गुल्ली डंडा खेलते थे, आ, कबड्डी खेलते थे, झाड़ के ऊपर चढ़ते थे, मौज मजा करते थे।
हाँ, कबड्डी खेलते थे। हम्म हम्म
आज मोबाइल और ये तुम्हारा काम, बैठा काम, अब ये लॉकडाउन में एक साल हो गया घर में बैठ के काम करते हैं, उनको सूर्य का सूरज का उजाला नहीं मिलता है।
हम्म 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 नहीं मिलता, हाँ।
सुबह और शाम का सूरज का उजाला मिलेगा तो आपका हड्डी मजबूत होगा, खाना खाया हो हजम होगा।
हम्म हम्म
हड्डी मजबूत होने के लिए सूर्य का उजाला मिलता है। जैसा जड़ी बूटी के लिए आ, सूरज का उजाला होता है, अन्न तैयार करता है, वो खाना हजम करता है, तैसा वो सूरज का उजाला अन्न तैयार करता है, अन्न पदार्थ।
उ, उ, उजाला, हाँ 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 हाँ। हम्म हम्म हम्म
वैसा ये बच्चे लोगों के ऊपर बैठा काम, बाहर की धूप नहीं है, ए सी है, ए सी से तो इतना बीमारी फैलता है।
हम्म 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 हम्म
आपको पहला दमे की बीमारी होगा, एसिडिटी होगा, क्योंकि उनको सूरज का धूप ही नहीं मिलता है ना।
हम्म हम्म। नहीं मिल रहा है, ये हाँ सही कहा आपने।
हाँ, तो सुबह और शाम का धूप जितना हो सके उतना आपको मिलना चाहिए, तब आपका शरीर तंदुरुस्त रहेगा।
हम्म हम्म हम्म
सुबह उठने के बाद बिना मुंह धोए पानी पिएगा तो आपको दिन भर पेशाब साफ होगा, खाना हजम होगा।
हम्म
खाने का सिस्टम ये है, जो ये नाश्ता का सिस्टम है वो गलत है।
हम्म।
सुबह खाना दबा के खाना चाहिए, शाम को खाना एकदम कम खाना चाहिए, हल्का खाना खाओ।
अच्छा, कम खाना, हल्का खाना। हम्म।
और शाम को खाना खाने का तो मैं तो बोलता हूँ रात को बिना पानी पिए सो जाओ, तब आपका खाना हजम होगा।
अच्छा।
आप खाना खाने के बाद बहुत सारे पानी पिएगा, दिन भर रात भर आपको नींद बराबर लगेगी नहीं, बार बार पेशाब के लिए उठना पड़ेगा, नींद खराब होगा।
हम्म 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 हम्म।
तो पूरा आपको नींद मिलने के लिए रात को खाना खाने के बाद पानी नहीं पीना है, एक घूंट वो ठीक है।
अच्छा। हाँ। हम्म हम्म हम्म
जितना आप लेट पानी पियोगे उतना आपका खाना पूरा खाना हजम होगा, उसके बाद में आप पानी पी सकते हैं बिन मुंह लगा के।
हम्म हम्म हम्म।
पानी का सिस्टम ऐसा है, कॉपर का बर्तन रखो, बीस पच्चीस लीटर का एक टांकी आता है कॉपर का, उसमें पानी रखो, उसका ग्लास भी कॉपर का रखो, एक बॉटल लीटर का आता है वो भी कॉपर का रखो।
अच्छा। हम्म हम्म।
कॉपर का पानी से आपका वात विकार है, एसिडिटी है, पेट साफ नहीं होता है, संधि जो ऐसी बीमारी है, पित्त पित्त होता है, वो आपको बीमारी नहीं होगा। इतना कॉपर प्रॉपरली है।
अच्छा।
ठंडा पानी, फ्रिज का पानी कोई लोगों का आदत रहता है, फ्रिज का पानी बहुत डेंजर है।
हम्म हम्म हम्म। मु- मु- मुझे मुझे भी कभी कभी आदत रहती है, मैं पानी पीता हूँ।
कोई लोग कोई लोग देखो, बहुत सारे बहुत जगह पे मैं देखा है खाना खाने के बाद वो पेप्सी पीते हैं।
हाँ हाँ, यस, बिल्कुल।
पेप्सी तो इतना डेंजर है कि वो जहर है, स्लो पॉइजन है।
अच्छा। हम्म हम्म
इसके लिए पानी पियो। गर्मी के सीजन में आपको समझो प्यास बुझती नहीं है तो ये गरीब का मटका है, मटका बोले तो फ्रीज है, मटका का पानी आप पियो, मटका टी डी एस कंट्रोल करता है।
हम्म हम्म। फ्रिज, हाँ। अच्छा।
मटके का पानी सबसे अच्छा गर्मी के सीजन में।
हम्म हम्म
एक झाड़ के नीचे रखो, उसके ऊपर गीला कपड़ा डालो, आपको बहुत ठंडा पानी मिलेगा।
हम्म, बराबर, हाँ।
लेकिन ठंडे पानी के लिए फ्रीज मत यूज करो।
हम्म।
फ्रीज में बहुत सारे लोग एक हफ्ते हफ्ते का दस दस दिन का तरकारी लाते हो, फ्रिज में रखते हो, उससे कैंसर बढ़ता है।
फ्रिज में रखते हैं, हाँ हाँ बिल्कुल। अच्छा।
आज महिलाओं के लिए जो कैंसर जो बढ़ते हैं ना, उसका कारण यही है, बासी खाना।
हम्म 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 हम्म।
आप बचा हुआ खाना तुम फ्रिज में रखते हो, जितना लगता है उतना भाजी रोज का रोज फ्री फ्री फ्रेश लाओ और उतना ही बनाओ, फ्रीज यूज मत करो।
फ्रिज में रखते हैं, हाँ ये। हाँ बिल्कुल। हम्म
कोई लोगों को ठंडी के सीजन में, बारिश के सीजन में उसमें बॉटल रखते हैं और ठंडा पानी पीते हैं।
हम्म। ठंडा पानी पीते हैं। आपने बहुत बढ़िया बात कही है।
हाँ हाँ, उल्टा शाम को सोने के टाइम गुनगुना पानी पियो, तब वो आपको फायदा देगा।
बस गुनगुना पानी पीना चाहिए, पाचन शक्ति मजबूत होगी, गुनगुना पानी पियेंगे और नींद भी अच्छी आएगी।
हम्म
आजकल नौजवानों में और खासकर जो नौकरी पेशा लोग हैं, जो काम करने वाले लोग हैं, कुर्सियों पर ज़्यादातर बैठ के काम करते हैं, उनमें एक बीमारी बहुत खतरनाक दिख रही है और वो है स्पॉन्डिलाइटिस और स्पाइनल प्रॉब्लम।
स्पॉन्डिलाइटिस,
आपने देखा होगा जगह जगह बड़े बड़े हॉस्पिटल स्पाइनल बीमारियों के इलाज के लिए खुले हैं, हालांकि उससे समाधान नहीं मिल रहा है।
बराबर।
आपको क्या लगता है कि स्पाइनल और स्पॉन्डिलाइटिस जैसी बीमारियां क्यों हो रही हैं लोगों को, और इसका सही रास्ता क्या है, समाधान क्या है?
कोई कोई देखो खराब रास्ते पे बाइक बाइक चलाना ये मेन कारण है।
हम्म
ज़्यादा बाइक पे सफ़र करते हैं लोग काम के भाग दौड़ में,
हम्म
जैसा कि तुम्हारा होटल से खाना पहुंचाना, डिलीवरी का काम करता है, वो डिलीवरी बॉय जो रहते हैं वो उनको बाइक से ज़्यादा काम करना पड़ता है।
पहुंचाने का, हाँ, डिलीवरी का काम करना, हाँ हाँ, हम्म हम्म बिल्कुल,
दिन भर भाग दौड़ है, बैठे बैठे काम का है, दिन भर कोई योगा नहीं करते हैं, ऐसे लोगों को स्पॉन्डिलोसिस का तकलीफ होता है।
हम्म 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 हम्म
ये गर्दन का नशा भी साथ जाम होता है।
हम्म
तो बहुत सारी दवाई करके लोग थके हुए लोग हमारे यहाँ आते हैं ये बीमारी लेके।
हम्म हाँ,
तो हम क्या करते हैं, उसको मसाज देते हैं, एक थेरेपी रहता है वो थेरेपी देते हैं, तेल लगाने को देते हैं, और गोली पाउडर कड़वा रहता है, आयुर्वेदिक का दवाई कड़वा रहता है, लेकिन वो कड़वा दवाई गोली देते हैं, उससे जल्द से जल्द आराम मिलता है।
हम्म हम्म हाँ, हम्म हम्म
और उनको हम योगा भी बोलते हैं, कौन सा योगा कौन सी बीमारी के ऊपर करना चाहिए वो बोलते हैं। वज्रासन में बैठो, आप दिन भर थका हुआ है, देखो वज्रासन बैठने के बाद ब्लड सर्कुलेशन बराबर होता है, आपका थकान निकल जाता है, पेट कम होता है, गैसेस निकलता है, खाना हजम होता है।
अच्छा, हम्म
वज्रासन में इतनी ताकत है।
हम्म
महिलाओं के लिए ज़्यादा देखो झुक के काम करता है तो उनको हम एक ये देते हैं कि आप पोछा मारता है झुक के, वो पोछा ऐसा मत मारो।
हम्म हम्म
एक लंबा एक वाइफर आता है कॉटन का, जब जो एक कॉटन का कपड़ा रहता है, चौकोनी कपड़ा रहता है, उसको हम बीच में होल मारता है, होल मार के वो वाइफर रहता है, वाइफर को लटकाता है और एकदम खड़े खड़े तुम ऐसा रूम साफ करते हो, उससे आपका कमर दर्द नहीं होगा।
हम्म हम्म हाँ हाँ, हम्म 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 अच्छा,
झुक के काम करोगे तो आपका कमर दर्द होगा।
हम्म
बैठा काम है तो उससे आपका कमर दर्द होगा।
हम्म
बहुत सारा ढेर सारा बैठे बैठे काम करता है, लंबे समय तक काम करता है, तो ऑफिस या कोई घर में भी बैठा काम करता है तो उसका कमर पहला दर्द होगा।
लंबे लंबे समय तक बैठने से, हाँ हाँ हाँ, हम्म
कोई गिरता है बाइक से या तो स्पॉन्डिलाइसिस का तकलीफ होता है। स्पॉन्डिलाइसिस का तकलीफ होने के बाद जो बैक साइड का स्पाइनल पेन होता है, नशा दर्द होता है, उसको हम साइटिका बोलते हैं।
स्पाइनल है, हाँ, अच्छा,
साइटिका का बीमारी इतना डेंजर होता है, चलने के टाइम या झुकने के टाइम वो नस इतना दर्द होता है कि आदमी रोता है।
हम्म
तो उसको एक योगा भी बोलते हैं, मसाज किया जाता है नॉर्मली, और उसको दवाई दिया जाता है, तेल दिया जाता है लगाने के लिए।
हम्म इससे समाधान निकलता है।
बहुत सारी दवाई करके थका हुआ लोग यहाँ ठीक होते हैं। मनके का गैप है,
हाँ, ये जो आपने कहा ये क्या है, मनके का गैप कैसे ठीक होता है?
मनके का गिप गैप होता है, हम एक थेरेपी देता है, वो थेरेपी और मसाज दिया जाता है और उसको योगा बोलते हैं।
हाँ, हम्म,
तो मनके का गैप लेवल में आता है।
अच्छा।
और हमें कोई एक्सरा विक्सरा कुछ नहीं लगता है।
अच्छा।
हम पेट पे ऐसा पलटी सोने के लिए बोलता हूँ, जो मुंडी यहाँ से माकड़ हड्डी तक ऐसा चेक करता है कहाँ गैप है, बराबर समझता है।
हम्म, हाँ, अच्छा।
गैप कहाँ है वो मिलता है।
अच्छा।
उसमें कुछ नहीं, कोई दबाने का नहीं, कुछ नहीं, नॉर्मली मसाज और एक थेरेपी देता है, उससे वो ठीक होता है।
हम्म, ठीक होता है। बहुत बड़ी बात आपने कही, क्योंकि स्पाइनल और स्पॉन्डिलाइटिस से खासकर जो मनके का गैप है उसके लिए तमाम लोग लाखों रुपए खर्च कर रहे हैं।
लाखों रुपया और समझो दस दस पंद्रह पंद्रह साल दवाई करके थके हुए, जगह पे बिस्तर पे पड़े हुए लोग हैं, वो एक आठ दस दिन में अच्छा सा चलना चाहिए, ऐसा हम मन से मन से उसका सेवा करते हैं और वो ठीक होता है हंसी खुशी।
हाँ, कन बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म, अच्छा। हम्म हम्म, अच्छा।
उसको पहला हम आधार देते हैं कि आपको कुछ नहीं हुआ, कोई प्रॉब्लम नहीं, एकदम नॉर्मल है, उसमें पचास टक्का वो ठीक होता है, डराने का काम नहीं।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा, ठीक हो जाता है। यस। हम्म हम्म। नहीं, डॉक्टरों के पास तो डराने का ही काम होता है, हॉस्पिटल में पहले डराओ पैसा कमाओ।
हाँ, नहीं, हम डराने का काम नहीं, हम बोलता है आपको कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ बोलना बोलता है हंसी खसी, वो उसमें पचास टक्का पहला ठीक होता है।
हाँ हाँ, हम्म, पचास टका ठीक। अक्सर आपने सुना होगा कि लोगों को गैस की प्रॉब्लम हो जाती है, हैवी एसिडिटी हो जाती है।
बराबर।
कई लोगों को मैंने ये कहते सुना हुआ है कि एसिडिटी के कारण ना तो मैं चैन से सो पा रहा हूँ, ना उठ पा रहा हूँ, ना जाग पा रहा हूँ, हेडेक होता है, सर दर्द होता है, तमाम बीमारियां एसिडिटी के कारण होती हैं। कई लोग इस इस बार इस बारे में चर्चा करते हैं कि उनको खाना नहीं उनका पचता है, तमाम तरह की दिक्कतें होती हैं। क्या कारण है इसका और इसका समाधान कैसे मिल सकता है कि कोई एसिडिटी से हमेशा के लिए निजात मिल जाए?
अभी बराबर, अभी ये अपने मेन सवाल पूछा, बहुत अच्छा सवाल है।
हाँ
मैं भी पहले देखो मेरा ही आदत था, खाना खाने के टाइम बहुत सारा पानी पीता था।
हाँ, अच्छा,
खाना खाने के बाद एक जग, जग मतलब कम से कम दो लीटर का जग रहता है, उतना पानी पीता था मैं।
हाँ, अच्छा।
लेकिन मेरे को ऐसा पानी पीने के बाद लूज मोशन होता था, खाना हजम नहीं होता था, आ, पेट में गैस होता था।
अच्छा,
लेकिन ऐसा ही मेरा स्टडी में आ गया कि खाना खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए।
हम्म
तो हमने ये एक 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 ऐसा ऑब्जर्व करता हूँ कि खाना खाने के बाद जो पानी नहीं पीने के बाद क्या क्या होता है।
हम्म हम्म हम्म
जब खाना खाने के टाइम घड़ी घड़ी पानी पियोगे, खाना खाने के पहले चालीस मिनट पानी पियो, आपको जितना पानी पीना है उतना चालीस मिनट पानी पानी पियो।
हम्म हम्म अच्छा, चालीस मिनट पहले पानी पी लेना है। अच्छा।
उस टाइम आपको खाना खाने के टाइम प्यास नहीं लगेगी।
अच्छा।
खाना खाने के टाइम ये मोबाइल, टीवी बीबी सब बंद होना चाहिए।
हम्म।
हंसी खुशी एकदम कोई रिलैक्स होके खाना खाना चाहिए, वो बहुत मेन है।
हाँ।
जब एसिडिटी होगा, एसिडिटी क्यों होता है? जब आप घड़ी घड़ी पानी पीता है खाना खाने के टाइम, या खाना खाने के बाद भी अपन तुरंत पानी पीता है, तो आपको खाना हजम होगा नहीं।
हम्म। अच्छा, उससे एसिडिटी पर।
जो लाल ग्रंथि रहता है खाना खाने के टाइम जो मिक्स हुआ है वो पतली हो जाती है, आपको एसिडिटी होगा, पेट साफ नहीं होगा, आपको सुस्ती आ जाएगा।
हम्म।
सुबह जब पेट साफ नहीं हो, दो चीज़ें होना चाहिए, सुबह उठने के बाद पेट साफ, शाम को बिस्तर पे लटने के बाद दो मिनट के अंदर आपको नींद लगना चाहिए।
हाँ, नींद आनी चाहिए।
वो आदमी सबसे अमीर है। आपके पास गाड़ी, बंगला, घोड़ा, गाड़ी कुछ भी हो, वो अमीर नहीं है।
हाँ। अच्छा।
शाम को तो मैं बोलता हूँ खाना खाने के बाद पानी मत पियो, लाइटली खाना खा लो।
हम्म।
अभी लाइटली खाना खाओ, मैं आपको बोलूँगा आप हार्ड वर्किंग किया है तो आप लाइट खाना नहीं खा सकता है।
हाँ, नहीं खा सकते। हाँ।
आपको जितना पेट भूख है उससे थोड़ा कम,
हम्म हम्म। अच्छा।
उससे आपको जितनी भी भूख है उससे एक आधी चपाती या चतकोर पच्चीस टक्का पाव बोलते हैं ना, पाव पाव और ज्वार की रोटी उतनी कम खा लो, तब आपको रात को अच्छी नींद लगेगी।
हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। नींद लगेगी। अच्छा।
आप दबा के खाना खाओगे तो रात को नींद नहीं आएगी।
हाँ हाँ।
और सोने के टाइम सर के नीचे तकिया नहीं होना चाहिए।
अच्छा।
खाना खाने के बाद जब आप सोते हो तो दाई बगल में थोड़ा सा चद्दर बिद्दर कुछ लो और ऐसा दाई बाजू में सो जाओ,
हम्म हम्म
राइट साइड में ऐसा नहीं सोने का, तब आपका खाना भी हजम होगा, ये क्रिया पचन क्रिया अच्छी होगी।
हम्म। अच्छा।
हाँ, और जब सीधा सोने का है आपको तो सर के नीचे तकिया नहीं होना चाहिए, वो चद्दर बिदर सब बाजू हटाने का।
हाँ। हम्म हम्म।
और हाँ, कोई लोगों को, बहुत सारे लोग देखता है, कोई लोग तो ऐसा पलटी सो जाते हैं
बिना तकिया के सोने का। हाँ हाँ। हाँ, पेट के बल सोते हैं।
पेट के ऊपर, उनका खाना हजम नहीं होगा, उनको एसिडिटी होगी,
हाँ हाँ। अच्छा। हम्म। उनका पाचन सही नहीं होगा।
पाचन सही होगा नहीं। तो खाना खाने के बाद कम से कम दस मिनट आप दाएं बगल में सोना चाहिए, बाएं साइड में, हाथ नहीं लेने का, कोई तो चादर का या छोटा सा तकिया, जा जो टाइम आपको सीधा सोने का है उस टाइम तकिया या चादर बाकी हटना चाहिए, तब आपको सर में खून पहुंचेगा।
हाँ, बा, बाएं साइड में। हाँ। अच्छा। हम्म हम्म। तकिया, अच्छा अच्छा है। हम्म
सर का खून पहुंचेगा तो आपका सर दर्द नहीं होगा, आंखों की नज़र तेज चलेगी, बहुत सारे फायदे होंगे, स्पॉन्डिलाइसिस नहीं होगा।
हम्म हम्म।
बहुत गांव में कोई कोई लोगों को तकिया बहुत बड़ा तकिया लगता है, उनको पहला स्पॉन्डिलाइसिस होता है।
हाँ। अच्छा, तो मतलब ये माना जा सकता है कि जो लोग तकिया लगा के अक्सर सोने की आदत जिनकी होती है उनको अक्सर स्पॉन्डिलाइटिस की प्रॉब्लम होती है और हेडेक होता है।
ये सब ये मनके का आदत है, ब्लड सर्कुलेशन बराबर नहीं होते और स्पॉन्डिलाइसिस, स्पॉन्डिलाइटिस का तकलीफ हंड्रेड परसेंट होता है।
मैंने एक किसी किताब में बहुत बच बहुत पहले पढ़ा, मैं किसी ने लिखा था कि खाकर खाना खाने के बाद हमेशा बाएं साइड में सोना चाहिए।
बराबर।
और आपने बिल्कुल सही बात कही कि ये बहुत बड़ी तरकीब है आपको सेहतमंद रहने के लिए। अक्सर लोगों को यूरिन की समस्या रहती है और उसके पीछे कुछ लोगों को स्टोन की समस्या है, किसी के किडनी में स्टोन है, किसी के यूरिन ब्लैडर में स्टोन है। ये बड़ी खतरनाक स्थिति रहती है। लोगों कितने लोगों की किडनी फेल हो जाती है, कितने लोगों को स्टोन की वजह से बहुत पीड़ा झेलनी पड़ती है। इसका इलाज कैसे किया जा सकता है? आप इसका इलाज कैसे करते हैं?
देखो, उनको पहले मैं सलाह देता हूँ, आप सुबह से आप जो बार बार चाय पीते हो, पहले चाय बंद करो।
हाँ। हम्म। हम्म।
तम्बाकू खाते हो, तम्बाकू बंद करो। गुटखा खाते हो, गुटखा बंद करो।
हम्म।
सुबह उठने के बाद जितना हो सके उतना पानी पियो।
हम्म।
पानी ऐसा पियो कि जैसा तुम शरबत पीते हो, घूट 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 यहाँ वहाँ घुमा घुमा के, लाल ग्रंथि मिक्स होना चाहिए, तो ऐसा पानी पियो।
हम्म। अच्छा। हम्म।
आप पानी ज़्यादा जितना पियोगे उतना आपका यूरिन इन्फेक्शन सब निकल जाएगा।
हम्म। हम्म।
जिसको समझो बोर का पानी होता है, वो टी डी एस ज़्यादा रहता है, और टी डी एस ज़्यादा रहता है तो आपको हंड्रेड परसेंट स्टोन की बीमारी होगी।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
टी डी एस क्षारयुक्त पानी रहता है ना, वो मटके में डालो, मटके में देखो बाहर के साइड में आपको नमक दिखाई देगा, वो टी डी एस को बाहर फेंकता है।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, और एरो वीरो लगाता है।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ, ऐसा मटके का पानी बहुत बढ़िया, बोर का पानी मत पियो।
हम्म। हम्म। हाँ, आजकल तो बड़े बड़े वाटर प्योरीफायर बेचे जाते हैं।
हाँ, और काम पानी कम पीता है तो उसको hundred percent urine stone, kidney stone होता है।
होता है। अच्छा।
और नमकीन पदार्थ चीज़ें खाते हैं, ज़्यादा नमकीन चीज़ें, चाय पीते हैं बार बार।
हम्म। हाँ।
चाय पीने के बाद देखो जबान पे आपका सफ़ेद वाला लहर लहर आता है, लहर बन जाता है।
लेयर लेयर बन जाता है। हाँ लेयर, हाँ हाँ।
वैसा ही यूरिन जो नलिका रहता है, यूरिन नलिका में लहर बन जाती है और उससे स्टोन बनता है।
हम्म हम्म। अच्छा।
स्टोन कोई ऐसा पत्थर सरी का काला पत्थर बित्थर ऐसा नहीं रहता है।
हाँ हाँ।
आप सार्वजनिक शौचालय में या यूरिनल में जाओ, मूत्रालय में, वहाँ आपको स्टाइल के ऊपर वो बड़ा स्टोन दिखेगा, वैसा स्टोन ये यूरिन नलिके में होता है।
हम्म। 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 अच्छा।
इसके लिए पानी ज़्यादा से ज़्यादा, पानी मेन अच्छा होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
जैसा कि न्यू बॉम्बे में मोरबे धरण का पानी आपका बिस्लरी को पीछे हटाता है, ऐसा पानी होना चाहिए,
हाँ। हम्म। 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 मतलब शुद्ध पानी बेहद जरूरी है, शुद्ध पानी बेहद जरूरी है।
शुद्ध पानी। आज क्या होता है, सब केमिकल का वजह से गांव में जो बोर रहता है या कोई कुआं रहता है, उसमें सब खारा पानी होता है।
हाँ हाँ। अच्छा।
ये खारा पानी से यूरिन इन्फेक्शन होता है या स्टोन होता है। वो पानी शुद्ध होना चाहिए।
शुद्ध होना चाहिए,
जैसा खाना शुद्ध खाते हो, तेल शुद्ध घी खाते हो, ऐसा पानी भी शुद्ध होना चाहिए।
शुद्ध होना चाहिए।
बहुत सारे जगह पे मैं देखता हूँ, गांव जाता है ना, तो जर्मन का या स्टील का बर्तन रहता है, उसमें नीचे लहर रहता है एक एक डेढ़ डेढ़ इंच का, तो पेट में कैसा होता होगा, वो निकलता भी नहीं ऐसा धोने से भी, धोने से भी निकलता नहीं, इतना लहर बनता है, वो क्षार का रहता है, टी डी एस।
हम्म हम्म अच्छा, धोने से निकलता नहीं है। हम्म तो ये और ये ये बीमारी का कारण बनता है।
हाँ, बीमारी का कारण यही बनता है। ये नाजुक है, यूरिन नली का जो है नाजुक है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म
किडनी क्या होता है, ब्लड ब्लड साफ करने की जो ये है, खाना हजम होता है या सर्कुलेशन करके नीचे जाता है।
ब्लड साहब, हाँ। हम्म हम्म हम्म
अपना तो नाजुक शरीर है, तो उसको पानी और खाना अच्छा होना चाहिए, घर का खाना चाहिए।
नाजुक है बिल्कुल, हाँ
बाहर ये तला हुआ चीज़ देखो, अभी ये वड़ा पाव खाते हैं, भजिया खाते हैं, समोसा खाते हैं, कितने दिन का वो तेल है उसमें फ्राई किया हुआ, वो बहुत डेंजर है।
हाँ। हम्म हम्म
इसके लिए आपको भजिया खाना है, घर पे भजिया, बटाटा भजिया बनाओ, तेल अच्छा लो, ज़्यादा करके तवा ही फ्राई करो, तवा फ्राई अच्छा, डिफरेंस से बचा रहो।
हम्म हम्म तवा फ्राई, अच्छा, ताकि डीप फ्राई से बचा रहे। सर, जैसा आपने किडनी और यूरिन स्टोन के बारे में आपने बताया कि ये बहुत तकलीफदेह होता है, उसी तरह से एक बीमारी है जो अक्सर जिसके बारे में लोग संकोच के कारण नहीं उसको बयान कर पाते, डॉक्टरों के पास जल्दी नहीं जाते हैं, वो है पाइल्स, बवासीर। और कई कई लोगों को इतनी पीड़ा है उसकी कि खूनी किसी किसी को पाइल्स है, बहुत तकलीफ होती है। आप इसका समाधान क्या बताना चाहेंगे और क्या कारण है इसका, क्या अगर सावधानी रखें तो पाइल्स जैसी बीमारियों से बचा जा सकता है?
अभी देखो पाव पाइल्स है, हिंदी में आप बोलते हैं बवासीर।
हम्म
बवासीर की बीमारी शरीर में जो को हड्डी का बुखार रहता है उनको पाइल्स की तकलीफ होती है, बवासीर की तकलीफ होती है।
हम्म हम्म
जो का पानी कम पीते हैं, बार बार चाय पीते हैं, गरम खाते हैं, गरम चीज़ें बोले तो नॉनवेज, तला हुआ फ्राई किया हुआ चीज़, बाहर का खाना, उससे पाइल्स की तकलीफ बढ़ती है।
हम्म हम्म अच्छा। हम्म हम्म
पेट साफ नहीं होता है।
हम्म
पेट साफ होने के लिए खाना खाने के टाइम देखो केला होना चाहिए, एलची केला खाओ या सादा वाला केला खाओ, पेरू खाओ, आपका पेट साफ रहेगा।
हम्म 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 हम्म
पेट जब साफ नहीं होता है तो ये बवासीर की तकलीफ हंड्रेड परसेंट होगा।
अच्छा।
ठंडी के सीज़न में जब गर्म पदार्थ खाते, चीज़ें खाते, समझो मुर्गी का मटन, बाजरे का रोटी, कोई कोई लोग तीखा ज़्यादा खाते हैं,
हम्म हाँ। हम्म हम्म हम्म
और तीखा खाने वाले को या गर्म चीज़ें खाने वाले को, नॉनवेज ज़्यादा खाने वाले को पाइल्स की तकलीफ होती है।
पाइल्स की बीमारी होती है, अच्छा।
तो कभी तो बाई चांस ठीक है, लेकिन डेली आप मछली खाओगे, गावटी मुर्गी खाओगे तो ये तकलीफ हंड्रेड परसेंट होने वाले।
हम्म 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 होने वाली है, अच्छा।
पानी कम पीते हैं,
हम्म
पानी तरकारी भी बीच बीच में खाओ, जैसा कि तुम्हारा पालक का भाजी है, ककड़ी है, कोशिम्बीर बना के खाओ।
हम्म। हाँ। हम्म।
नॉनवेज खाओगे तो भी कोशिम्बीर होगा तो वो गर्मी मार देती है, इसके लिए कोशिम्बीर फायदे का रहते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म। धनिया।
धनिया धनिया काकड़ी दही मिक्स रहता है ना, छाछ पियो।
हाँ। अच्छा। हाँ हाँ। हम्म।
लेकिन आजकल स्टाइल निकला है, छाछ में हरी मिर्ची का डालते हैं, हरी मिर्ची, हरी मिर्ची डेंजर है।
हाँ। अच्छा। हाँ। अच्छा।
छाछ पियो, मसाला दूध का जैसा मसाला विसाला डाल के नॉर्मली बनाओ।
हम्म हम्म हम्म।
अभी सोल कड़ी बोलते हैं, सोल कड़ी फ्रिज में रखते हैं, उसे बहुत सारे लोगों को कफ खांसी होता है, खट्टी रहते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म
विटामिन के लिए केली और ये क्रि, कोई क्रिकेटर था देखो, कोई कोई लोग ऐसा कुछ ना थोड़ा भूख लगे तो कुछ खाते थे, लेकिन ये केला रखते थे साथ में और वो केला खाते थे, उसमें विटामिन मिलता था।
हम्म हम्म। अच्छा।
ये तुम्हारा बूस्ट बूस्ट रहता है ना, उसकी एडवर्टाइज देता है, बूस्ट से ताकत नहीं मिलने वाली।
हाँ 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 यस हाँ।
जो खाना पकता है घर में, वो खाना पकने के बाद, बनाने के बाद चालीस मिनट के अंदर खाना खाना चाहिए।
हम्म। अच्छा।
बहुत सारे लोग रात को रखते हैं, सुबह खाते हैं।
हाँ, सुबह खाते हैं, कई लोग शाम को बनाते हैं और रात में दो बजे खाते हैं।
हाँ ये हाँ सुबह कभी बनाएगा वो आप रात को खाएंगे या सुबह खाएंगे, ऐसा नहीं।
हाँ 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 हाँ। हम्म।
कोई फ्रिज का चीज़ है तो बाहर नॉर्मल टेम्परेचर में रखो, उसके बाद में खा लो।
हाँ, उसके बाद खाएं, हाँ बिल्कुल।
फ्रिज में एक तो रखो ही मत, लेकिन रखने के बाद जब आपको एक आधा पौना घंटा आपको बाहर नॉर्मल टेम्परेचर में रखना पड़ेगा, तब खाना चाहिए।
हम्म। तब खाएं।
कैंसर का एक आमंत्रण है, फ्रिज बोले तो कैंसर का, कैंसर के लिए आमंत्रण होता है।
आपने सुना, फ्रीज जो है, अगर आप फ्रीज में रखी हुई कोई भी चीज़, चाहे फल हो या कोई खाने वाली चीज़ हो, दूसरी चीज़ें आप तत्काल निकाल कर खाते हैं तो आपकी सेहत के लिए सबसे बड़ा खतरा है, बहुत बड़ा अल्टीमेटम है कैंसर के लिए, जैसा रनावरे साहब बता रहे हैं। मुझे लगता है कि ये जानकारी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। मैं इससे आगे थोड़ा सा एक कदम बढ़ते हुए, आजकल सामान्य जब मौसम चेंज होता है तो सर्दी जुकाम लोगों को होता है, लेकिन ऐसा बुजुर्ग कहते हैं, कहते रहे हमेशा कि अगर आपने सावधानी बरती तो ये सामान्य बीमारी बड़ी बीमारी तो नहीं होगी, सामान्य बीमारी भी नहीं होती है। सर्दी जुकाम कई लोगों को बहुत तकलीफ दे देती है। आप कैसे इसको, इससे बचने के लिए, जैसे खासकर बच्चों को बचाने के लिए क्या क्या सुझाव देना चाहिए?
देखो, सर्दी जुकाम बहुत कारण से होता है।
हम्म
अभी बाहर की धूल है, आज ये सब मट्टी बिट्टी सब उड़ता है, ये अलग अलग धूल का प्रदूषण है, वायु प्रदूषण है, ये सब प्रदूषण का वजह से सुबह एक बार और शाम को एक बार, जब तक आप नहाते नहीं तब तक खाना मत खाओ।
हम्म हम्म। प्रदूषण की वजह से। हम्म। अच्छा।
सुबह शाम दो बार आपको नहाना चाहिए।
अच्छा।
नहाने के टाइम जो कॉटन का बनियन है आपका, उससे नाक भी साफ होना चाहिए।
हम्म।
ये धूल बैठी हुई है ना, वो निकलनी चाहिए, क्लीन होना चाहिए।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
आँख में या नाक में, कान में ये क्लीन होना चाहिए।
बराबर हाँ। हम्म।
सुबह शाम नहाओगे तो पूरा आपका पसीना भी सारा सोरा निकल जाएगा और आपको नींद भी अच्छी लगेगी, खाना हजम होगा और आपको जो दिन भर का जो धूल का एलर्जी है वो निकल जाएगी, वो भी निकल जाएगी।
बिल्कुल, हाँ। हम्म हम्म। हाँ, वो भी वो भी निकल जाएगा। यस, हाँ हाँ हाँ, यस, हाँ।
इसके लिए और जब कभी आपको सर्दी होता है, खांसी होता है, तो गुनगुना पानी पी लो।
हम्म। अच्छा।
उसमें किचन किचन बोले तो मराठी में हम लोग बोलते हैं आजीबाई का बटवा।
हम्म। अच्छा।
आजीबाई का बटवा में इतनी ताकत है, अपने किचन में बहुत सारी दवा है।
हम्म हम्म हम्म
आपको समझो बार बार खांसी होता है तो एक लौंग, एक काला मिरी और दालचीनी, उसका टुकड़ा खाली चबाते रहो, आपका खांसी मिट जाएगा, आप तुरंत आराम मिलेगा।
हम्म हम्म। अच्छा, नहीं होगा। अच्छा। हम्म
बहुत सारा कफ है आपको, हल्दी रोज एक चम्मच आप रहोगे ना तो आपको कोई बीमारी नहीं होगा।
हम्म हम्म। कैसे इस्तेमाल करना है हल्दी?
हल्दी हल्दी सुबह गुनगुना पानी में डालो और पी लो, खाली पेट पी लो, बहुत फायदा है।
हाँ, पी लो सिर्फ।
चाय में दूध डालते तो उसको हंड्रेड परसेंट एसिडिटी होते हैं।
हम्म। अच्छा।
काला गुड़ का जो कॉपर कलर का गुड़ रहता है, कॉपर कलर का गुड़, कोई गौती चाय बोलते हैं ना, ग्रीन लेबल, हाँ, लेमन ग्री लेमन टी डालो, आ, उसमें थोड़ा सा धनिया डालो, ऐसा डालने से आपका कफ खांसी निकलेगा।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म। ग्रीन ग्रीन, हाँ। हम्म हम्म हम्म।
सुबह गुनगुना पानी के साथ ये ले सकता है।
अगर कफ या दमा जैसी तकलीफें बहुत सारे लोगों को होती है, खासकर बुजुर्गों को मैंने सुना है, कई कुछ लोगों नौजवानों को भी होती है। दमा की समस्या हो या लंबी खांसी चल रही हो तो क्या उसका इलाज हो सकता है?
लंबी खांसी है, दमा की बीमारी है, तो उसको पहले ठंडी चीज़ें नहीं खानी है,
हम्म। अच्छा।
गर्म चीज़ें, जैसा कि पानी गर्म, थोड़ा गुनगुना पानी पीना चाहिए।
हम्म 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 हम्म।
अभी देखो ये महामारी में गर्म पानी का सुझाव दिया लोगों ने, गर्म पानी इतने पिए कि गले में फोड़ी आ गया, इतनी गर्म पानी।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
गर्म पानी का मतलब है गुनगुना पानी, ज़्यादा गर्म पानी पियोगे तो ये नाजुक जगह रहता है, वो फोड़ी हो जाएगा।
गुनगुना पानी, हाँ बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म हम्म
गर्म पानी से आपका सुबह समझो किसी को पेट साफ नहीं होता है तो गुनगुना पानी पियो, आपका पेट साफ होगा। मेथी है, थोड़ा गर्म है लेकिन वो भी कभी बीच में खा लो।
हम्म
पालक की भाजी है, करेला का भाजी खाओ, चकली बना के मस्त एकदम बढ़िया लगती है, ऐसा खा लीजिए।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। स्वस्थ रहने के लिए क्या सबसे ज्यादा जरूरी है जो आप सुझाव देना चाहेंगे?
स्वस्थ रहने के लिए घर का खाना,
हम्म
हंसी खुशी मजाक करके फैमिली में रहना, कोई विदाउट टेंशन, मतलब कोई कोई भी कारण रहता है तो उसमें ज़्यादा टेंशन नहीं लेना।
हम्म हम्म हम्म
टेंशन से कोई फायदा नहीं होता है, नुकसान ही नुकसान होता है। उसके ऊपर कुछ सुझाव ढूंढो, कॉम्प्रोमाइज़ करो,
हम्म हम्म
मिले जुले सब फैमिली होना चाहिए, ये सबसे बड़ी दवा है आपका दिन भर फ्रेश रहने का या आपका तबीयत ठीक रखने का, ये सबसे बड़ा।
हम्म
नहीं तो आपकी तबीयत हट्टी कट्टी है लेकिन आपको बहुत सारे टेंशन है, टेंशन से ख़त्म होती है।
हम्म सर, मैं आपके जब घर के तरफ देखते हैं तो वहाँ पर आपने तमाम वनस्पतियों की आपने वनस्पतियों के उगा रखी हैं, आपने कितने पेड़ लगा के आपने रखे हुए हैं, ये इससे आप इलाज करते हैं। ये एक्चुअली कौन कौन सी वनस्पतियाँ, कौन से औषधि पेड़ हैं और किस तरह से किन किन बीमारियों का आप उसके जरिए इलाज करते हैं?
अभी देखो, ये मैं न्यू बॉम्बे में नाइन्टी वन से आया है।
हम्म हम्म
नाइन्टी वन का पहले मुंबई में था, जगह की वजह से किधर नहीं लगा पाया, लेकिन गणेश नायक के गांव में आया, चालीस लोग मिलके हम लोग जगह लिया था, वहाँ से शुरुआत हो गई।
अच्छा। हम्म अच्छा। हाँ।
पर्यावरण मंत्री के गांव में ये पर्यावरण का शुरुआत हो गया, ऐसा मैं मानता हूँ।
हम्म हम्म
ये जो thirty eight thirty forty type का जो औषधि वनस्पति है, शुरू में हमारे सोसाइटी में उसको विरोध हुआ। विरोध होने के बाद उल्टा मेरे को प्रसिद्धि मिला।
हम्म
जो शुरू में दो हज़ार में गया ना, कंप्लीट ही कंप्लीट हो गया, लेकिन आज सोसाइटी वाले को उसका महत्व पता चला, तो आज वो बोलते हैं अच्छा है हम लोग।
हम्म पता चला है। हम्म हम्म
अभी ये बहुत सारे लोगों को पाइल्स की तकलीफ है, शुगर की तकलीफ है, तो उनको बोलते हैं भाई ये देखो, ये सुबह आने के बाद खाली पेट ये पत्ता खा लो। सुबह खाली पेट जितने ये पत्ते आप खाओगे उतना आपको असर ज़्यादा होगा। थर्टी एट या फोर्टी टाइप का हर्बल प्लांट्स है, उसमें मेन है देखो डायबिटीज़ के लिए मधुनाशिनी, उसको आप हिंदी में गुड़मार बोलते हो।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म हम्म
गुड़मार के पत्ते ऐसे है, उसका कांडी भी चलता है, पत्ता भी चलता है।
हम्म
गुड़मार जितना हाई शुगर है उतना आपको जल्दी लेवल में लाएगा, ये गुड़मार का काम है।
अच्छा। हम्म
आपके इंसुलिन में ग्लूकोज की बढ़ावती है, उसको घटाने का काम ये गुड़मार करती है।
हम्म अच्छा।
दूसरा सफ़ेद वाला सदाबहार, वो ब्लड कैंसर और डायबिटीज़ के लिए चलता है।
हम्म अच्छा।
वो हम पत्ते लोगों को खाने के लिए सजा सजेस्ट करते हैं। तो ये मधुनाशिनी डायबिटीज़ के लिए।
हम्म
पत्थर चट्टा है, हम लोग पान पुठी मराठी में बोलते हैं।
हाँ, पानफूटी, हाँ।
तुम्हारा कैसा भी यूरिन स्टोन हो या किडनी स्टोन हो, आपकी बवासीर हो, वो पत्थर चट्टे से पान फुटी से आपको पत्थर गल जाता है।
हम्म हम्म
उसके साथ में जिसको ज़्यादा पथरी है उसको काला मिर्च, काला मिरी बोलते हैं ना, काली वाली, वो एक पत्ते में सुबह, देखो उसका एक रिवाज है, सुबह दिल निकलने के बाद जब आपको जड़ी बूटी तोड़ने का होगा तो भगवान का दर्शन लेके, धन्वंतरी का दर्शन लेके वो आप लेने का।
हम्म हम्म हाँ, काली मिर्च, हाँ। हम्म अच्छा। हम्म
सूरज निकलने के बाद सूरज ढलने तक ये आप यूज कर सकते हो, सूरज ढलने के बाद उसको हाथ नहीं लगा सकते हो।
हम्म अच्छा। अच्छा।
दूसरा है इंसुलिन प्लांट,
हम्म
ये नॉर्मल आदमी भी खा सकता है।
हम्म
इंसुलिन प्लांट से क्या होता है, शुगर लेवल में रहेगा, आपका खाना हजम होगा।
हम्म
समझो आपको यूरिन इन्फेक्शन है, दो चार पत्ती खा लो, आपको यूरिन साफ होगा, पेट साफ रहेगा।
अच्छा। हम्म
शरीर के अंदर जो हीट है वो हीट कम कर देगा।
हम्म हम्म हाँ हाँ जो हाँ हाँ।
ज्वर बोलते हैं ना, ज्वर, ज्वर कम कर देगा। हड्डी का बुखार हो, शरीर में बदन में गर्मी है, वो कम कर देता है।
हम्म हम्म
सदाबहार ब्लड कैंसर, शुगर।
हम्म हम्म
दूसरा है, अभी ये खाने का पत्ता है, बनारस पत्ता, कलकत्ता पत्ता, वो हाइब्रिड हो गया।
हम्म पान का पत्ता, पान का पत्ता, अच्छा पान, हाँ हाँ।
पान का पत्ता, नागवेली बोलते हैं उसको, आ, मगाई की पान भी बोलते हैं।
हम्म
उसका माउथ फ्रेशनर करके यूज होता है।
अच्छा।
खाना हजम होता है, आपको को, कोई गैस बीस नहीं होगा, एसिडिटी नहीं होगा इसके लिए। और दो अढ़ाई घंटे के बाद आप पानी पी सकता है।
हम्म हम्म
आप उसका खाने का पत्ता, शहद, काली मिर्च, लौंग और दालचीनी डाल के वो खाने का पत्ता खा लो, आपकी टीबी टीबी की बीमारी होगी वो ठीक होगी।
हम्म हम्म अच्छा। अच्छा,
टीबी शरीर का बीमारी ठीक होता है उससे, पान के पत्ते से ठीक होती है,
पान के पत्ते से टीबी की बीमारी ठीक हो सकती है। जो लोग भी क्षय रोग से परेशान हैं या टीबी ट्यूबर ट्यूबर ट्यूबरकुलोसिस से जो भी लोग परेशान हैं, वो ये उनके लिए बहुत काम की खबर है, क्योंकि पान का पत्ता आपके किसी भी दुकान पे मिल सकता।
क्षय रोग से। गावरान पान का पत्ता, वो पान दो तीन पत्ते लो, उसमें थोड़ा शहद डालो, थोड़ी सी अदरक डालो, काली मिर्च डालो, थोड़ी सी लौंग डालो और दालचीनी डालो और मिलावट करके पान खा लो, उससे आपका टीबी खत्म होगा।
हम्म हम्म दालचीनी, हम्म
कभी खांसी पुरा पुरानी खांसी है वो भी ठीक होगी।
हम्म अच्छा।
इतना फायदेमंद है, जल्द से जल्द असर वो आपको होगा।
हम्म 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 हम्म
और गुनगुना पानी पीना है।
अच्छा, तो जो लोग आपका विरोध करते हैं उनको आप उनका उपचार करते हैं कि नहीं, उनको दवाएं देते हैं?
हाँ, करते हैं ना, करते हैं।
हाँ हाँ
अभी एक बंदा प, दो महीना पहले बोले मेरे को पाइल्स की बहुत तकलीफ है, मैं दवाई बहुत किया लेकिन कोई असर नहीं होता है।
हाँ हाँ।
उनको बोला देखो ये नागडोन करके है, नागडोन की सुबह नीचे आओ, अच्छा सा धो लो और दो तीन पत्ते खा लो।
हम्म हम्म
नागडोन से आज वही बंदा बोल रहा है मेरा पाइल्स का तकलीफ एकदम नॉर्मल हो गया।
हम्म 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 तो और कौन कौन से पेड़ हैं जो आपके घर के आसपास हैं?
अभी नागडोन बाबा रामदेव के जो शिष्य है बालकृष्ण, उनकी वीडियो देखो, वो बोलते ये खुद हम खुद ही बोलते थे कि ये जहरीली जड़ी बूटी है, लेकिन हमारे शरीर का ऐसे लोगों ने सर्च करने के बाद उनको बताया है कि ये आ, तुम्हारी महिलाएं के ब्लीडिंग की समस्या है, शरीर में जो हीट रहती है और बवासीर, ये तीन के लिए इतनी फायदेमंद है।
हाँ। हम्म हाँ। अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
नागडोन, आप यूट्यूब यूट्यूब में सर्च करो, नागडोन डालो, एन ए जी ओ नागडोन, इतना डालो तो भी आपको वो जड़ी बूटी देखने को मिलेगा।
हम्म नागडोन, अच्छा। हम्म हम्म जी। हम्म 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 अच्छा। हम्म
नागडोन ऐसी बीमारी भी खत्म कर देती है, जो नहीं पुरानी बवासीर, शरीर के अंदर हड्डी का बुखार और ये महिलाओं लड़की लोगों का जो अभी ये समस्या चल रही है ना, ब्लीडिंग की, ब्लीडिंग होती है, पेट में दर्द होता है, तो ये समस्या की रामबाण इलाज बोले तो नागडोन, इंसुलिन प्लांट, पत्थर चट्टा, ऐसी बीमारी के लिए ये जड़ी बूटी बहुत फायदे का है।
हम्म हम्म। हाँ हाँ, ब्लीडिंग की, हाँ। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
दूसरा दो झाड़ मेरे पास है, तेज पत्ते के दो झाड़ है।
लोग, हाँ। हम्म। हाँ।
आपको कोई भी खांसी होगा, गले में खरोच खराब है, तो तेज पत्ते के पत्ता अच्छा सा धो लो और खा लो।
हम्म। हम्म। हम्म।
सूखा पत्ता अपना किचन में रहता है, लेकिन सूखा पत्ता रहता है, उसमें से कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता है।
सूखा रहता, हाँ हाँ हाँ, कच्चे पत्ते से, हरे पत्ते से
लेकिन झाड़ रहता है, हरी पत्ती में ज़्यादा जूस निकलता है, ज़्यादा उसका स्वाद रहता है चबा के खाने का, उससे आपका खांसी कफ आराम मिलेगा, कफ खांसी में।
उसको चबा के खा लेने का। हम्म हम्म हम्म। और आप बता रहे थे दो पत्ते हैं, एक तो आपने तेज पत्ता बताया, दूसरा?
तेज पत्ता है, लेंडी पिपड़ी है, एक तुम्हारा नागबेली है, उससे आपको खांसी, कफ, दमे की बीमारी, साइनस की बीमारी, इससे आराम मिलता है।
हाँ। हम्म। आप जब औषधियाँ लेने के लिए लोग आते हैं तो किस तरह से उनको ट्रीट करते हैं? क्या कोई ज़्यादा खर्च लगता है, क्या होता है? जैसे एलोपैथिक में बहुत सारे सैकड़ों हजारों रुपए लगते हैं, तो जब इस तरह से वनस्पति चिकित्सा आप करते हैं तो किस तरह से उन्हें उन्हें उनका उपचार करते हैं?
ये मेरे पास जो लोग आते हैं, लाखों रुपया खर्चा किया हुआ है, जो बोले है डेढ़ लाख रुपया खर्चा आता है, घुटने का रिप्लेसमेंट करने के लिए बोला है, तो हम यहाँ रिप्लेसमेंट कोई काट छाट नहीं रहती है।
हम्म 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 हम्म
हम लोग ये मसाज करते हैं, जो पॉइंट रहते हैं वो पॉइंट मसाज किया जाता है और उससे पेशेंट मरीज ठीक होता है।
हम्म हम्म।
बहुत सालों से पीड़ित है, दस पंद्रह साल बीस साल दवाई करके थके हुए हैं, ऐसे लोग यहाँ ठीक होते हैं।
हाँ। हम्म हम्म
वो खाली विश्वास रख के आना चाहिए। उसको मसाज दिया जाता है, जो पॉइंट रहता है वो पॉइंट मसाज होता है, गोली पाउडर, तेल बाम दिया जाता है, उससे वो ठीक होता है।
आपने तकरीबन बीस से तीस सालों से आप ये निरंतर इस तरह से औषधियों से इलाज कर रहे हैं। मैंने सुना आपको इसके लिए तमाम पुरस्कार मिले हैं, वो कौन कौन से पुरस्कार मिले हैं और कितनी प्रेरणा मिलती है इन, इन, इस तरह के पुरस्कारों से आपको?
पुरस्कार मिले हैं, देखो दो हज़ार तेरह में सी एम पृथ्वीराज चौहान साहब थे, उस टाइम एक नामांकित मीडिया था, वर्तमान पत्र, Mumbai Mirror, Times Times Group.
हम्म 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 हम्म। Times, हाँ।
Times Group ने कोई आ, तुम्हारा यूट्यूब या गूगल पे सर्च करके हमारे तक पहुंच गए और सैंतीस हीरो में five heroes, top five heroes करके हमारी सिलेक्ट हो गया।
हम्म। अच्छा। हम्म। हाँ। अच्छा।
उसमें हमारा पर्यावरण करे वृक्ष मित्र करके वो पुरस्कार मिला दो हज़ार तेरह में।
हम्म। पुरस्कार सम्मानित किया गया। हम्म हम्म
अभी दो हज़ार उन्नीस में दादा गांवकर पुरस्कार मिला, आयुर्वेदाचार्य और समाज सेवक करके। अभी ये उन्नीस तारीख को शिव जयंती के अवसर पर माननीय दिलीप जी वलसे पाटिल कामगार मंत्री और सुप्रियाताई सुलेस उनसे उनकी तरफ से पर्यावरण और आयुर्वेदिक उपचार करके पुरस्कार मिला है। उसके पहले बी एस टी में विदाउट एक्सीडेंट उत्तम कार्य, निर्भीकता के अवसर ऐसा काम किया है, उसके लिए भी प्रशस्ति पत्र मिले हैं। सेंचुरी वाइल्ड लाइफ अवार्ड मिला है। Rotary club sea side Navi Mumbai Nerul का वो भी बेस्ट ड्राइवर करके पुरस्कार मिले हैं।
अच्छा।
कोकण दर्पण की तरफ से वो अच्छा सा अवार्ड मिला है। naviMumbai के विनायक पात्रोड़कर के या मंदा म्हात्रे के तरफ से लोकमत सखी मंच अभिमान naviMumbai का ऐसा एक पुरस्कार मिला है।
हम्म। अच्छा।
अशोक पुष्प पुरस्कार मिला है। वार्तादीप का एक पुरस्कार मिला है। ऐसा एक करीब पैंतीस चालीस पुरस्कार है, पैंतीस सौ तीस पुरस्कार।
हम्म हम्म
ये पुरस्कार बोले तो क्या है, एक जिम्मेदारी है।
हम्म
बहुत सारी दवाई करके थके हुए ठीक होने के बाद अभिप्राय लिख के दिए, ऐसे हजारों अभिप्राय है।
हम्म हम्म हम्म
अभिप्राय बोले तो इतनी अपने को खुशी है कि वो बहुत बड़ा सर्टिफिकेट है।
सर्टिफिकेट है अपने आप में मरीज।
ये जो अवार्ड मिला है, अवार्ड मिला है, सर्टिफिकेट मिला है, उससे प्रेरणा मिलती है।
हाँ हाँ।
ये कोई मामूली चीज़ नहीं। और ये तो समाज प्रति हमारा एक कर्तव्य रहता है, ये जिम्मेदारी हमारे ऊपर जो रखी है वो हम सब फैमिली मिलके उसको आगे चलाएंगे।
और बढ़ जाती है। सर, आखिरी संदेश क्या देना चाहेंगे हमारे दर्शकों को और ऐसे लोगों को जो वाकई बीमार हैं और प्राकृतिक चिकित्सा, खासकर वनस्पतियों से, आयुर्वेद से जो चिकित्सा चाहते हैं, वो आपके पास आना चाहेंगे?
आयुर्वेद बोले तो बहुत बड़ा जीवन का एक बड़ा खजाना है, उसका संवर्धन होना जरूरी है। आज कोई भी बीमारी है, आयुर्वेदिक वनस्पति और एक घरेलू किचन में जो छोटी मोटी समस्या है आपकी, वो ठीक करने में उसमें बहुत योगदान है, वो होना चाहिए, उसका संवर्धन होना चाहिए।
योगदान है उसमें।
आपके, आपके घर के अगल बगल में जैसा कि कपूर तुलसी है, पेपरमिंट तुलसी है, कृष्ण तुलसी है, वैजयंती तुलसी है, राम तुलसी है, आ, ये ऐसा तुलसी लगाना चाहिए। आ, घर के अगल बगल में मच्छर होता है तो झेंडू, सेवंती ये होना चाहिए। कोई बहुत सी एक जड़ी बूटी भी ऐसी है कि आपके घर के अगल बगल में तितली रहेगी, मधुमक्खी रहेगी, अच्छे अच्छे पंछी आएंगे।
हाँ, हाँ। हम्म
लेकिन वो घर के बाजू में मच्छर नहीं होना चाहिए, मक्खी नहीं होना चाहिए।
हम्म
इसके लिए साफ सुथरा रखो। अपन ऑक्सीजन हॉस्पिटल में लगाए तो डॉक्टर को भगवान मानते हैं, लेकिन अपन पेड़ पौधे लगाता है वो कितने ऑक्सीजन देता है उसका अपन गिनती नहीं कर सकता है।
हम्म हम्म बिल्कुल, हाँ। हम्म
तो ये पेड़ पौधे से जितना ऑक्सीजन मिलता है, ऑक्सीजन का कारखाना बनता है।
हम्म
इसके लिए हम लोगों को अपील करता हूँ कि आप जितना हो सके उतना पेड़ पौधे लगाओ, या इसे महामारी से बचो, तंदुरुस्त रहो, घर का खाना खाओ और टेंशन मुक्त रहो। टेंशन लेने से कोई फायदा नहीं होता है। हंसी खुशी मजाक करके पूरा फैमिली रहो और रोग मुक्त रहो, ये संदेश देना चाहता हूँ।
जो लोग संधिवात, पाइल्स, स्पाइनल और स्पॉन्डिलाइटिस या रक्त विकार या किडनी स्टोन इस तरह की बीमारियों से ग्रसित हैं और एलोपैथी का इलाज करवाते हुए थक रहे हैं, जिस तरह से रनावरे साहब ने कहा, आप उनके पास आ सकते हैं, उनसे औषधि उपचार ले सकते हैं। जो आयुर्वेद और वनस्पति चिकित्सा है उसका आप सीधे प्रत्यक्ष आप उसका लाभ ले सकते हैं और वो भी तकरीबन मुफ्त में, या यह कह सकते हैं कि बहुत ही कम न्यूनतम पैसों में आप अपना अच्छा इलाज पा सकते हैं। आज की जो बातचीत का हमारा मकसद था कि आपको वनस्पति चिकित्सा आयुर्वेद के जरिए, एक अच्छे वैद्य के जरिए आपको यह हम बताने की कोशिश करें कि कैसे आप स्वस्थ और खुशहाल रह सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको आज की यह बातचीत निश्चित तौर पर पसंद आई होगी। अगली बार हम फिर किसी नई शख्सियत से मिलेंगे और आपसे रूबरू करवाएंगे। तब तक दीजिए हमें इजाज़त, लेकिन आप देखते रहिए खबरों का नया अड्डा टीवी वन इंडिया। नमस्कार।
नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवी वन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।